अगर आप राहुल जी से जरा भी वाकिफ हैं, अगर आपने उनको अपना पब्लिक कॉन्डक्ट या पर्सनल कॉन्डक्ट करते हुए देखा है, वो कभी भी ना मर्यादा का उल्लंघन करते हैं, ना आक्रोश व्यक्त करते हैं, ना जो आपने कहा कि कोई स्ट्रेटेजिक तौर पे काम करते हैं। लेकिन जिस तरह की बयानबाजी उन लोगों ने करी है, चाहे वो Congress Party के खिलाफ हो, चाहे राहुल जी के खिलाफ हो, उसकी हम जितनी निंदा करें वो कम है। ये सब लोग वो हैं जो Congress के बिगेस्ट बेनिफिशियरीज थे। ये सब लोग वो हैं जिन्होंने अपने अंतिम चुनाव चौरासी में जीता था, आजाद साहब ने अपना अंतिम चुनाव, और जब तक राज्यसभा में बने रहे सब कुछ चंगा था। जब राज्यसभा खत्म होती है और घर का लगान देना पड़ रहा है मोदी जी को और एक किताब को बेचने के लिए, वो आजाद से गुलाम बनने पर तुल गए हैं। Jyotiraditya Scindia, कौन उनको राजनीति में लाया? One of the youngest Turks, सबसे कम उम्र में मिनिस्टर बने। आज वो जाके उलझलूल बातें कहते हैं, ये उनका चरित्र दिखाता है, ये उनका जो असली चाल चरित्र चेहरा है वो दिखाता है। और मेरा अपना मानना यह है कि Congress से जब कोई BJP में जाता है तो ये जो आइडियोलॉजिकल समर सॉल्ट है, ये जो आइडियोलॉजिकल वैचारिक गुलाटी मारता है, ये सिर्फ वही कर सकता है जिसको या तो बंगले के लिए समझौता करना है, किताब बेचने के लिए समझौता करना है, जमीनी विवाद को खत्म करना है, अन्यथा यह संभव नहीं है। क्योंकि हमारी वैचारिक विचारधारा और भाजपा की विचारधारा में जमीन आसमान का रात दिन का फर्क है।